Hello guys, welcome back to the channel. कैसे आप लोग आए? Hope you guys are doing absolutely fine. Cryptocurrency market में अगर आप लोग अभी तक रुके हुए हैं, वेल आपने हार्ड टाइम्स मार्केट में ऑलरेडी देख लिए। अब जो महीने सामने आ रहे हैं यहाँ पे काफ़ी ग्रीन पीरियड्स हमें देखने को मिलेंगे। वेल अगर हिस्ट्री अपने आप को रिपीट करती है तो जुलाई का मंथ भी यहाँ पे काफ़ी इंटरेस्टिंग हो सकता है for the crypto investors. Yes I know कुछ नेगेटिव न्यूज़ हैं जो मार्केट में है which can happen in the month of July, including Mt. Gox यहाँ पे BitCOIN जो है वो वापस दे सकता है अपने कस्टमर्स को। बट साइमल्टेनियसली यहाँ पे ईथ के ईटीएफ्स की बात हो रही है, साइमल्टेनियसली यहाँ पे बात हो रही है कि सोलाना के ईटीएफ्स के लिए एप्लीकेशन आगे चली गई है। यहाँ पे बात हो रही है coming close to those month जहां से हम लोग वो पैराबॉलिक मूव देखेंगे। क्या चीजें चल रही है मार्केट में एंड हिस्ट्री क्या कहती है for the month of July. And इसी के साथ बात करेंगे कुछ ऐसे क्रिप्टोज की जो जुलाई के मंथ में हम लोग यहाँ पे परचेज करने की सोच रहे हैं। कौन कौन से वो क्रिप्टोज हैं, वेल उसके बारे में तो डिस्कस करेंगे, बट सबसे पहले यहाँ पे जान लेते हैं मार्केट का करंट हाल। जुलाई का मंथ यहाँ पे कैसा रहा है हिस्टोरिकली, वो भी जानना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया कॉइन मार्केट कैप। करंटली जो ग्लोबल मार्केट है that is up 3.93%। Total market cap की बात करें that is 2.33 trillion dollars. बात करें BitCOIN की, it is up 4.2%, ethereum is up 3.77%। Suddenly market को क्या हो जाता है? सडनली मार्केट कभी हमें रेड डेज में दिखती है, कभी हमें ग्रीन डेज में मिलती है, बट एक जोन जो है वो यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड करते जा रहा है BitCOIN, जिसकी वजह से वो मूव जो है हमें शो नहीं हो रहा, वो मूव जिसका हम सब लोग वेट कर रहे हैं। वेल, जैसे कि हमने पास में भी बात करी, कहीं ना कहीं अक्टूबर is the month जहां से हमें वो पैराबॉलिक मूव देखने को मिले। But the good part is कि अभी तक अगर आप लोगों ने अपने क्रिप्टोज होल्ड करें, you have seen the harder times. अब जो टाइम आने वाले हैं for the cryptocurrency market that can be actually green, अगर हिस्ट्री अपने आप को रिपीट करती। हिस्ट्री के लिए यहाँ पे चलते हैं मंथली रिटर्न चार्ट्स में। BitCOIN ने क्या चीजें करी है प्रीवियसली, वेल वो जानना हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है एंड वही चीज आप यहाँ पे देख सकते हो। करंटली बात करें तो जून का मंथ हम लोगों ने क्लोज करा है नेगेटिव, नेगेटिव 6.08%। अप्रैल का मंथ भी यहाँ पे नेगेटिव क्लोज हुआ था समवेयर अराउंड 14.95%। एंड ये दोनों मंथ की वजह से मार्केट में एक क्वेश्चन मार्क जो है वो खड़ा कर रहे हैं रिटेल इन्वेस्टर। मार्केट तो ऊपर नहीं जा रही है, on the other side market नीचे डंप करती जा रही है। But here comes the month of July. July अगर हम हिस्टोरिकली देखें तो काफी ग्रीन पीरियड्स हम लोगों ने यहाँ पे देखे। Definitely 2023 was a negative month, but उससे पहले अगर हम लोग बात करें प्रीवियस हाल्विंग की, वहां पे भी हमने जून का मंथ जो है वो नेगेटिव में क्लोज होते हुए देखा था, but July was positive 24.06%। In the past 4 years 3 महीने जो है वो ग्रीन में क्लोज हुए हैं for the month of July. ये काफी अच्छी बात है, बट यहाँ पे ये चीज जरूर याद रखिएगा, फ्यूचर किसी ने भी नहीं देखा, आगे जाके क्या होगा nobody knows. But all we can say is जो पैराबॉलिक मूव की हम लोग वेट कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं हमें from the month of October देखने को मिल सकता है।
जुलाई एंड अगस्त ज़्यादा मूवमेंट यहाँ पे नहीं शो होगी अगर आप लोग यहाँ पे एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हो, अगर आप लोगों को यहाँ पे अच्छा खासा पैसा कमाना है। सितंबर ऑन the other hand कहीं ना कहीं नेगेटिव में ज्यादा क्लोज होता है, so be ready for the dip in the month of September. But उसके बाद शुरू होता है वो parabolic phase, October, November and December. And moving from there to January, well January भी यहाँ पे 2021 में पॉजिटिव में क्लोज हुआ था। फरवरी एंड मार्च काफी ज्यादा पॉजिटिव रहे थे for the cryptocurrency market. And यही उम्मीद हम लोग लगा के बैठे। जितने भी इन्वेस्टर्स हैं वो हर बार ये चार्ट ओपन करके देखते हैं एंड they believe कि हिस्ट्री अपने आप को रिपीट करेगी। वेल, यहाँ पे अगर देखें इंटरेस्टिंगली जुलाई का जो स्टार्टिंग है वो काफी अच्छी रही। फर्स्ट जुलाई को हम लोग बैठे हैं and the market is up 3.93%। यहाँ पे यस कुछ ऐसी न्यूज है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए, इंक्लूडिंग यहाँ पे सोलाना के ईटीएफ जो है वो फाइल होने शुरू हो गए। ethereum के ईटीएफ्स की यहाँ पे ट्रेडिंग जो है वो स्टार्ट होगी in the month of July. दो मैसिव न्यूज, बट उसी के साथ साथ क्वेश्चन आता है कि कौन कौन से ऐसे क्रिप्टोज हैं जो हम जुलाई के मंथ में टारगेट कर सकते हैं, कौन कौन से ऐसे क्रिप्टोज हैं जो हम होल्ड कर सकते हैं अपने पोर्टफोलियो में। Well first and foremost is Ethereum. Ethereum यहाँ पे कहीं ना कहीं सबके रडार में जरूर होगा। जब भी ईटीएफ्स की यहाँ पे ट्रेडिंग स्टार्ट होगी, अगर वो BitCOIN की तरह यहाँ पे मूव होता है तो डेफिनेटली एक डिप हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा, बट साइमल्टेनियसली ethereum का प्राइस यहाँ पे ऊपर जाएगा as soon as asset manager starts to buy Ethereum, and वो काफी पॉजिटिव न्यूज है फॉर ethereum. और कौन सा crypto है जिसकी तरफ हम लोग देख सकते हैं? I want to add Solana in this list, but Solana का एक काफी मेजर अपसाइड हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। मार्केट कैप भी अगर हम लोग देखें तो काफी ज्यादा इंक्रीज हुआ है सोलाना का। सोलाना का हमारे पास खाली एक ही लॉट है and we are happy with it. Solana हम ऑल परचेज यहाँ पे नहीं कर रहे हैं because एक अपर साइड जिसकी हम लोग बात करते हैं वो थोड़ा यहाँ पे रिस्ट्रिक्टेड शो होता है। टॉप फाइव में सोलाना आता है, the room for the growth यहाँ पे बहुत कम रह जाता है सोलाना का, बट विद that यहाँ पे सोलाना के ईटीएफ्स के अप्रूवल, वेल वो काफी मैसिव रैली सोलाना में ला सकते हैं। Keep that in mind and in case you are a Solana holder, आपको सोलाना पे भरोसा है तो yes it can be a good time to invest in Solana. यहाँ पे अगर हम लोग बात करें, यहाँ पे आता है एवैक्स। एवैक्स जिसने इतना अच्छा परफॉर्म अभी तक नहीं करा, यस बीच में इसने काफी अच्छा एक जंप जो है वो बनाया था। लास्ट वन ईयर की अगर हम लोग बात करें तो इट इज अप 130%। बीच में पहुंचा था to somewhere around sixty dollars, but वहां से 50% डिस्काउंट में एवैक्स आज के टाइम में मिलता है। एवैक्स की आप किसी से भी बात करोगे सब लोग आपको यही बोलेंगे कि एक सबसे अच्छा crypto है in the crypto market. Well यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इसके प्रीवियस ऑल टाइम हाई की, वहां से डाउन है अभी भी अप्रॉक्सीमेटली 80%। 146 डॉलर्स के आसपास एवैक्स ट्रेड कर रहा था इन 2021। एवैक्स से उम्मीद है कि एक नया ऑल टाइम हाई जरूर बनाएगा अगर मार्केट में वो बुल पीरियड जो है वो आता है। एवैक्स के बारे में आपको काफी वीडियोस भी मिल जाएगी just in case you want to study more on AVAX. यहाँ पे हम लोग बात कर सकते हैं रिगार्डिंग कार्डानो एडीए।
Currently last one day में it is up five percent. Price की बात करें अंडर फोर्टी सेंट्स, फोर्टी सेंट्स के आसपास एक अच्छा बाय जोन जो है वो एडीए में बनता है। लास्ट वन ईयर में यस डेफिनेटली इतना ज्यादा मूव नहीं हुआ एंड एडीए की ये हमेशा से कमजोरी रही है। The price does not move in ADA and ये शुरू से एडीए का रहा। एक लास्ट मोमेंट में यहाँ पे एक प्राइस जंप देखने को मिलता है एंड वही चीज हमने प्रीवियस बुल रैली में भी देखी थी and it made a new all time high in the month of September of 2021। Well काफी टाइम यहाँ पे जरूर लिया था, बट यस उससे पहले कि अगर आप यहाँ पे मूवमेंट देखोगे तो वो बिल्कुल भी शो नहीं हो रही थी। The next crypto in this list is Near Protocol. Near Protocol ने प्रीवियस बुल सीजन में काफी अच्छा परफॉर्म करा था। It reached approximately twenty dollars. वहां पे उम्मीद लोगों को ये थी कि ये फिफ्टी डॉलर्स के आसपास पहुंचेगा। विटालिक ने भी काफी यहाँ पे तारीफ करी थी regarding Near, saying Near is a good competition towards Ethereum. But उसी के साथ साथ नियर यहाँ पे काम कर रहा है इन एआई सेक्टर। एआई सेक्टर काफी ज्यादा Bullish हो सकता है। अगर आप लोग हमारी वीडियोस देखते हुए आ रहे हो तो कुछ सेक्टर्स को हमने यहाँ पे नैरो डाउन करा है, वहां पे एआई सेक्टर भी एक ऐसा सेक्टर है जिसमें हम लोग इन्वेस्टेड है। एआई कैटेगरी काफी अच्छी ग्रो हो सकती है, नियर प्रोटोकॉल वहां पे काफी अच्छे रिटर्न दे सकता है। Currently sitting at five dollars and thirty four cents. Previously अगर आप लोगों ने इसको परचेज नहीं करा है या अगर आपने इसको एक हायर प्राइस में परचेज करा है, well this is not a bad price to get into Near. यहाँ पे आप थोड़ा सा यहाँ पे डीसीए करते हुए जरूर चले। Coming on to the next crypto is Chainlink. Link के बारे में हम लोगों ने प्रीवियसली भी डिस्कस करा है। कोई भी ऐसा नया crypto हम लोग ऐड ऑन नहीं कर रहे, कोई नया एडेड crypto हम लोग आपको नहीं बता रहे हैं, because we understand कि ये क्रिप्टोज आपके पास ऑलरेडी पड़े होंगे। All we want you to do is look into your portfolio. आपके पोर्टफोलियो में देखें जो क्रिप्टोज यहाँ पे डिप हुए हैं, अगर उनमें एक बाइंग अपॉर्चुनिटी होती है तो उनको बाय जरूर करें। अगर आप लोग यहाँ पे उम्मीद कर रहे हैं वो पैराबॉलिक मूव की, well these are few opportunity जो आप लोग मिस आउट नहीं करना चाहते बिफोर एंटरिंग 2025। चेन लिंक यहाँ पे currently priced at fourteen dollars and thirty one cents. Chainlink यहाँ पे ऐड हुआ है एक ऐसी कैटेगरी में जिसका नाम है R W A. R W A में आई सी पी भी आता है, यहाँ पे चेन लिंक भी आता है, एवैक्स भी आता है, यहाँ पे वी चेन भी आते हैं। तो बहुत बड़े मेजर प्लेयर्स यहाँ पे आर डब्ल्यू ए में काम कर रहे हैं। चेन लिंक का रोल यहाँ पे काफी इंटरेस्टिंग रहेगा। ब्लैक रॉक की जहां तक हम लोग बात करते हैं, yes they are positive regarding Ondo. Ondo हमारी लिस्ट में ऑलरेडी है, बट उसी के साथ साथ चेन लिंक कहीं ना कहीं एक गेम चेंजर जो है वो साबित हो सकता है। कमिंग डाउन टू पोल्काडॉट, एक अच्छा crypto, एक ऐसा crypto जिसके बारे में काफी कम लोग बात करते हैं, but let us not forget what happened in the past. अगर हम पास्ट परफॉर्मेंस देखें पोल्काडॉट की, इसने काफी अच्छा परफॉर्म करा था। गेविन वुड्स का जहां पे नाम आता है, well people know that he was a part of Ethereum. यहाँ पे पोल्काडॉट को लेके काफी नेगेटिव न्यूज भी आती है, यहाँ पे पोल्काडॉट को लेके काफी फड भी मार्केट में आता है, again only because of the price movement. Price movement Polkadot में नजर नहीं आ रही है and that is why the retail investor is getting nervous.
You should understand कि यहाँ पे जब पूरी CRYPTO MARKET ही मूव नहीं कर रही, पोल्काडॉट भी वहाँ पे मूव नहीं कर रहा। अगर हम एक डाउन साइड की बात करें तो पोल्काडॉट ने यहाँ पे टच करा था somewhere around three dollars and eighty cents. वो लेवल्स हैं जहाँ पे हम लोगों ने एक वीडियो क्रिएट करी थी and we told you about it कि एक अच्छा बाइंग जोन हो सकता है फॉर पोल्काडॉट। फिलहाल बात करें six dollars and twenty eight cents. Polkadot यहाँ पे काम कर रहा है टुवर्ड्स ए आई, एक ऐसी कैटेगरी जिसके बारे में हम लोग Bullish हैं। As we speak about Near Protocol, यहाँ पे पोल्काडॉट भी काफी अच्छा परफॉर्म कर सकता है। Now coming to a newer layer one, यहाँ पे हम लोग बात करते हैं सुई को लेके। सुई एंड एप्टॉस के बीच में हमेशा एक फाइट रहती है कि कौन सा crypto हम पिक करें, because दोनों की जो टीम है वो यहाँ पे आई है फ्रॉम फेसबुक। फेसबुक का यहाँ पे crypto जो है वो मार्केट में नहीं आ पाया, बट यहाँ पे दो अलग अलग क्रिप्टोज मार्केट में आए, Aptos and Sui. I am preferring Sui over Aptos. The only reason is कि यहाँ पे हम एक ज्यादा अपर साइड देखते हैं। सुई का जो एक मेजर अनलॉक था वो हम ऑलरेडी देख चुके हैं last year, currently sitting at 82 cents. Sui ने यहाँ पे परफॉर्म करा है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल भी परफॉर्म नहीं करा, बट अगर आप यहाँ पे देखते हो लास्ट वन ईयर का chart, it is only up 21.9%। Many people are bullish about Sui and yes, एक ऐसा crypto हो सकता है, एक ऐसा लेयर वन हो सकता है जिसके बारे में कम लोग बात कर रहे हैं, but definitely people are buying it. People have that in, people have Sui in their radar and अपने पोर्टफोलियो में भी इसको ऐड कर रखा है। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें नेक्स्ट crypto की जिसको हमने बहुत टाइम से टच नहीं करा है, इज आईसीपी। आईसीपी काफी अलग-अलग कैटेगरीज में आपको देखने को मिलेगा। आरडब्ल्यूए की बात करें, वेब थ्री की बात करें, गेमिंग की बात करें, यहाँ पे अलग-अलग कैटेगरीज में आपको देखने को मिलता है। But the major important role जो मेरे अकॉर्डिंगली यहाँ पे आईसीपी करता है इज दी स्टोरेज। आईसीपी यहाँ पे इंटरनेट कंप्यूटर को बोला जाता है। रिटेल इन्वेस्टर आईसीपी इसलिए परचेज करते हैं because वो यहाँ पे देखते हैं इसका previous all time high, and previous all time high देख के वो एक क्वेश्चन अपने आप से पूछते हैं, यार क्या आईसीपी अगर $750 रीच करता है तो हमारी इन्वेस्टमेंट कितनी होगी। I would highly recommend don't go after that calculation, वो कैलकुलेशन ना करें। यहाँ पे थोड़े रियलिस्टिक टारगेट जरूर रखें आईसीपी के। द करंट लेवल से यहाँ पे टेन एक्स जो है वो आईसीपी कर सकता है, ये हम सब लोग अग्री करेंगे अगर मार्केट में वो पैराबॉलिक मूव आता है। बट साइमल्टेनियसली यहाँ पे आईसीपी का कंपटीशन भी काफी अच्छा है। यहाँ पे हम लोग बात करते हैं एक और हिडन जेम की, वन मोर लेयर वन जो मार्केट में काफी टाइम से अवेलेबल है। हमारा जो बाइंग लेवल था of Hedera was approximately 4 cents, currently sitting at 7 cents, almost double the price जहां पे हम लोगों ने इसको परचेज करा था। लास्ट वन ईयर की अगर हम लोग बात करें तो ज्यादा मूवमेंट इसमें शो नहीं हुई है, 51.88%। बट इन दी मिडिल जब मार्केट एक Bullish पीरियड में चल रही थी, हेड्रा ने काफी अच्छा एक पंप दिखाया था। Well, H bar reach somewhere around 50 cents, 57 cents to be exact in the previous bull market. काफी लोगों को उम्मीद है कि एच बार इस बार वन डॉलर के और पास आ सकता है। Somewhere around 75 cents is where I am looking towards the price of H bar in this bull season. अगर वो पैराबॉलिक मूव हमें देखने को मिलता है तो डेफिनेटली हमारे टारगेट जो है वो एच बार के यहाँ पे रीच हो सकते हैं। यहाँ पे हम लोग अगर नेक्स्ट crypto की बात करें and is from the AI sector and कहीं ना कहीं इसको माना जाता है the leading crypto in AI.
यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं रेंडर की। अपना एक नया ऑल टाइम हाई ऑलरेडी सीजन में बना चुका है Render, but that does not mean कि एक अपर साइड यहाँ पे रेंडर में नहीं है। अगर हम लास्ट वन ईयर की बात करते हैं, it is up 284%। Previous all time high की बात करें, that was thirteen dollars and sixty cent जो इसने टच करा था ऑलमोस्ट थ्री महीने पहले। ए आई कैटेगरी यहाँ पे ग्रो होती जा रही है and so is the price of Render. Render आप बीच में देख सकते हो काफी अच्छे पंप के साथ अगेन वापस नीचे आ रहा है। ऑलमोस्ट 50% यहाँ पे फॉल देखा है in the price of Render from its previous all time high जो इसने रीच करा था ऑलमोस्ट थ्री मंथ्स बैक। सो क्या एक अपर साइड यहाँ पे रेंडर की नजर आती है? डेफिनेटली आती है। अनदर लेयर वन, यहाँ पे लेयर वन काफी ज्यादा इंक्रीज हुए हैं। And yes, one of the layer one जो 2021 में भी था इज फैंटम। फैंटम का एक नया अपग्रेड एंड फैंटम के बारे में हर कोई बात कर रहा है। लास्ट वन डे में it is up 10.7%। Last one year की अगर हम लोग बात करें, it is up 98.53%। Phantom ने काफी अच्छी प्रोग्रेस करी थी। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इसके प्रीवियस ऑल टाइम हाई की भी, that was three dollars and forty eight cent. Almost six x return from the current price अगर यहाँ पे फैंटम पहुंचता है अपने प्रीवियस ऑल टाइम हाई तक। वेल, फैंटम यहाँ से उससे ऊपर भी जा सकता है। लुकिंग इनटू एवरीथिंग, फैंटम यहाँ पे एक अंडरडॉग की तरह प्ले करता है जिसके बारे में ज्यादा लोग बात नहीं करते। काफी लोगों को तो इस टोकन या इस crypto के बारे में पता भी नहीं है। Look out for Fantom. Fantom के बारे में आप डेफिनेटली स्टडी करें। एक अच्छा crypto हो सकता है, एक ऐसा अंडरडॉग हो सकता है जो काफी अच्छा परफॉर्म करे। यहाँ पे again one more layer one is Algorand. ये वो सारे क्रिप्टोज हैं जिनके बारे में हमने प्रीवियसली बात करी है। Keep that in mind. I don't want to burden you more by giving you more cryptos. वही क्रिप्टोज में हम लोग फोकस करें जिसके बारे में हम लोग बात करते आ रहे हैं, वो हमारे लिए बेटर होता है। यहाँ पे हम लोग बात करते हैं एल्गोरेंड की। लास्ट वन डे में it is up 7.29%। Last one year की बात करें it is up 22.65%। Price में उतना चेंज देखने को नहीं मिला है। So why are we bullish regarding Algorand? Algorand अपने विंग्स जो है वो वर्ल्ड वाइड फैला रहा है एंड इसमें कोई डाउट मुझे नजर नहीं आता। यहाँ पे अगर हम ओवरऑल चार्ट भी देखें तो एल्गोरेंड ने उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करा है as compare to the other cryptos, but that does not mean कि एल्गोरेंड में वो अपर साइड नहीं है। एल्गोरेंड की अगर हम टोकनॉमिक्स की बात करें 81.8%। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इसके प्रीवियस ऑल टाइम हाई की, that was three dollars and twenty eight cent. The problem is कि इसका प्रीवियस ऑल टाइम हाई जो है वो था on the time of the launch. हम लोग यहाँ पे बात करते हैं प्रीवियस बुल साइकिल की, वहां पे ये रीच करा था somewhere around two dollars and thirty eight cents. What do I expect from Algorand? Well, मैं यहाँ पे एक्सपेक्ट करता हूँ a price somewhere approximately two dollars and fifty cents to three dollars. Algorand वहां तक पहुंचना चाहिए। यहाँ पे हम लोग बात करें इन अ कैटेगरी जिसके बारे में हम लोगों ने काफी बार बात करी है, is the gaming category. Gaming category को बिल्कुल भी इग्नोर ना करें। यस I know gaming ने उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करा, बट अगर आप यहाँ पे बात करेंगे दिसंबर ऑफ 2023 की, गेमिंग कैटेगरीज अलग एक जोन में चल रहे थे। Everybody was running after gaming cryptos, but as soon as वो पीरियड खत्म हुआ, everybody skipped on the gaming sector. हम लोग यहाँ पे गेमिंग को होल्ड करते हुए चले।
लास्ट वन ईयर की बात करते हैं, it is up 249%। यहाँ पे अगर हम लोग देखें in the month of December इसने काफी अच्छा पंप करा था एंड अगेन एक पंप हमें देखने को मिला था। चार महीने पहले इसने अपना एक प्रीवियस ऑल टाइम हाई बनाया था ऑफ अप्रॉक्सीमेटली 4 सेंट्स, वहां से डाउन है 61.45%। Do you want to get into Beam, do you want to get into Gala? Because दोनों यहाँ पे अगर हम गेमिंग की सब कैटेगरीज की बात करें तो वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर प्ले में काम करते हैं। यहाँ पे मायरिया भी है जिसको आप देख सकते हो, यहाँ पे सुपर भी है जिसको आप देख सकते हो। बट जहाँ पे हम बात करते हैं टॉप ऑल्ट कॉइन्स की, वो ऑल्ट कॉइन जो टॉप 100 में आज के टाइम में ट्रेड हो रहे हैं, वेल दो ऐसे क्रिप्टोज आते हैं, गाला एंड बीम। गाला के बारे में काफी फट जो है वो मार्केट में आता रहता है, but Beam on the other hand कहीं ना कहीं एक नीट एंड क्लीन crypto नजर आता है। The last crypto in this list is from the storage crypto and इसका नाम है आरवी। हमने जब आईसीपी के बारे में बात करी थी, हमने बात करी थी मेजरली तीन क्रिप्टोज के बारे में जो यहाँ पे स्टोरेज में काम कर रहे हैं। फाइल कॉइन हो गया, आरवीव हो गया, आईसीपी हो गया। आईसीपी को अगर हम लिस्ट से हटा दें तो फाइल कॉइन एंड आरवीव के बीच में काफी अच्छा एक टसल चलता है। काफी लोग यहाँ पे फाइल कॉइन को परचेज करते हैं, काफी लोग आरवीव को परचेज करते हैं। एज अ रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पे आपके पास फ्रीडम है to purchase both the cryptos. But अगर हम अपनी बात करें, हम लोगों ने यहाँ पे फाइल कॉइन को स्किप करके आरवीव को परचेज करा। अब इसके दो मेजर रीजन है। The first is the tokenomics. अगर यहाँ पे आप सर्कुलेशन सप्लाई देखेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 99.47% ऑफ द टोकन्स मार्केट में ऑलरेडी आ चुके हैं, which is a good thing in any of the crypto. तभी हम आपको बोलते हैं यहाँ पे हमेशा जो है वो टोकनॉमिक्स जरूर देखिएगा। यहाँ पे अगर हम बात करें प्रीवियस ऑल टाइम हाई की, वहां से डाउन है 69.56%। आरवीव ने ऐसा नहीं है परफॉर्म नहीं करा है, काफी अच्छा परफॉर्म करा है। But the second major reason जिसकी वजह से हम लोग यहाँ पे आरवीव को परचेज करते हुए चल रहे हैं, यहाँ पे काफी अच्छा एक अपर साइड है as compare to Filecoin. Filecoin काफी ऊपर बैठा है विद गुड मार्केट का, आरवीव में वो अभी तक मिसिंग है एक अच्छा खासा मार्केट का। जैसे ही यहाँ पे मार्केट कैप इंक्रीज होगा, आई एम श्योर आरवीव यहाँ पे ज्यादा रिटर्न दे सकता है as compare to Filecoin, and that is what my take is. ऐसा बिल्कुल भी नहीं है जो हम लोग सोच रहे हैं वही सही होगा। You should do your own research, because जहाँ पे बात होती है इन्वेस्टमेंट्स की, जहाँ पे बात होती है पैसे लगाने की, दिस इज अ मार्केट जिसका फ्यूचर अनसर्टेन हमेशा रहा। दिस इज अ मार्केट जिसके अलग अलग ओपिनियन रहे लोगों के। हमारे accordingly yes we are entering into a parabolic move, but अगर वो पैराबॉलिक मूव नहीं देखने को मिलता, you should be prepared with a plan B. And इसके बारे में हर कोई बात करता है। यहाँ पे आंख बंद करके क्रिप्टोज परचेज करने से अच्छा वो क्रिप्टोज जो आपके पोर्टफोलियो में ऑलरेडी है उनकी तरफ आप देखें, उनमें से कौन सा crypto कितना डिप करा है इन द लास्ट 90 डेज। अगर किसी में एक बाइंग अपॉर्चुनिटी है तो डेफिनेटली ये वो टाइम है जहाँ पे आप लोग बाय कर सकते हो वो क्रिप्टोज को। सितंबर का मंथ यहाँ पे कैसा रहता है वो इंटरेस्टिंग जरूर रहेगा। But July and August yes I am bullish except for Mt. Gox जो यहाँ पे BitCOIN वापस दे रहा है to its customers. But as far as I am concern, Mt. Gox ने ये अनाउंसमेंट जो है वो पहले भी करी है, आज के टाइम में भी करी है। जुलाई के मंथ में अगर वो BitCOIN वापस देता है, कीप इन माइंड वो सारे BitCOIN एक साथ वापस नहीं देगा। एंड जिन कस्टमर्स को वो BitCOIN मिलते हैं, द मोस्ट इंटरेस्टिंग पार्ट, क्या वो लोग अपने BitCOIN को मार्केट में सेल करेंगे एट द करंट प्राइस या वो लोग यहाँ पे होल्ड करना चाहेंगे?
What are your thoughts? आप लोगों को क्या लगता है इन लिस्ट में कौन कौन से क्रिप्टोज आपके पास ऑलरेडी है? I know आपका पोर्टफोलियो डाउन है, काफी ऐसे लोग कमेंट्स करते हैं सर हमारा पोर्टफोलियो इतना परसेंट डाउन है। वेल, अगर आप लोग मार्केट में आए हो तीन चार महीने पहले, वेल डेफिनेटली आपका पोर्टफोलियो डाउन होगा बिकॉज यहाँ पे एंटायर CRYPTO MARKET डाउन है। बट अगर आप लोगों ने परचेज करा इन द ईयर ऑफ 2022 और 23, आपका पोर्टफोलियो डेफिनेटली अप होगा। एंड यस, एक ऐसी रियलिटी है जिसके बारे में कोई बात नहीं करता। एंड इसी के साथ साथ the last thing which we want to say is hope for the best but prepare for the worst to happen. Market है, मार्केट में कुछ भी हो सकता है। दिस इज आवर अजम्पशन कि मार्केट पैराबॉलिक मूव की तरफ आगे बढ़ रही है। What if that does not happen? Be prepared for it. With that said guys, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.